हेलो फ्रेंड्स वेल्कम तो माई चैनल होम साइंस फ्रेंड्स आज मैं आपके लिए एक कलर का बहुत ही प्यारा सा पैटर लेकर क्या आई हूँ यह हमारा पैटर्न है चार सलाई में ही बन करके कम्प्लीट हो जाता है और इस पैटर्न को बनाने के लिए हमें चाहिए टू की मिल्टिपल फंदे तो देखे पहली सलाई जो होगी हमारे पैटर्न की इस तरह से होगी सैड़ वाला फंदा हम यहाँ पर बिना बनी उतारेंगे और उसके बाद में एक सीधा फंदा लेंगे यहां पर इस तरह से सलाई को डालेंगे एक फंदा बनाएंगे अब यह देखिए दो फंदे हैं तो इनको देखिए इस तरह से लेना है पीछे की तरब से सलाई को डालेंगे और इन दोनों फंदों का एक फंदा कर देंगे फिर से हम इसी तरह से यहां पर दो फंदे छोड़ करके इस तरह यहां पर सलाई को डालेंगे और इस तरह से एक फंदा बनाएंगे और फिर इसके बाद में दोनों फंदों को हम एक कर देंगे अब हुए अब यहां पर मारे पास दो फंदे बचे हैं तो इन दोनों फंदों को हम सीधा वहलेएंगे यहां पर यह पहले सलाई कंप्ट्रीट हो जाती है अब हम आते हैं दूसरी सलाई पर उल्टी तरफ से यहां पर देखें आप ध्यान से इसको बिना बूने उतार लेंगे अब दखें यह उल्टी तरप से है दखें, सलाई को हमें इस तरह से यह एक और दो दिखेंगे यहां पड़ डालेंगे दो फंदों की बीच में और यहां पर हम दखेंगे इस तरह से एक फंदा बनाएगे और फिर इसके बाद में इन दोनों फंदों को हम दो का एक कर देंगे अब देखें ये दो फंदे थे इसका एक और इन दोनों फंदों का जो एक फंदा है इन दोनों फंदों के बीच से देखिए यहां सिधी तरब से इस तरह सलाई को डालेंगे और यहाँ पर हम इस तरह से एक फंदा बनाएंगे और फिर इसके बाद में इस दोनों फंदों का हम एक कर लेंगे फिर से देखिए यहाँ पर डालेंगे इस लाई को सिधी तरब से और इसके बाद में इन दोनों फंदों को हम एक कर लेंगे तो इसे देखें यहां पर हम डालेंगे इस तरह से और दोनों फंदों का हम एक बना लेंगे दिए हमारे पास यहां पर यह तीन फंदे हैं तो इन दोनों फंदों को इस तरह से एक करेंगे एक दो सलाई हमारी यहां पर कंप्लीट हो जाती है अब इसके बाद में बाते हैं तीसरी सलाई पर तीसरी सलाई पर साएडवाला फंदो यहां पर बिनाबुने उतारेंगे अब इसके बाद में फिर यह दूसरा फंद streaming है इसको हम सीधा बनाएगे जैसे अमने पहली सलाई बनाई है बिल्कुल इसी तरह से अपटी तीसरी सलाई बनाएगे देखिए साइड वाला फंदा और एक फंदा बुल लिया अद देखिए ये फंदा और इन दोनों के बीच से यहाँ पर सलाई को डालेंगे और इस तरह से एक लूप बनाएंगे फिर इसके बाद में देखिए इस सलाई को इस तरह से में पीशे की तरब से दोनों फंदों को एक साथ बुनना है बहुत ही आसान सा डिजाइन है बहुत ही प्यारा दिखता है बेंडे के बाद में इसके जो सलाईय दो ही सलाईय रिपीट करनी होती है डिजाइन हमारा दो ही सलाईय को रिपीट करने के बाद बनता है अब हमारी यहां पर देखिए तीसरी सलाई हो गई अब इसके बाद में आते हैं चौथी सलाईय को बिल्कुल दूसरी सलाईय की तरह ही बुलना है साड़ वाला एक फंदा मेना बुने उतार लेंगे अब इसके बाद में देखिए यहां पर एक दो फंदे चोड़ने के बाद में इस तरह से डालेंगे सलाई को सिधी तरप से एक लूप बनाएंगे और यह देखिए दो का हम यहां पर एक कर देंगे कर देखिए 34 सलाई भी हमारी कम्प्लीट हो जाती है देखिए चार सलाई को बनाने के बाद में मारा डिजाइन देखिए कुछ इस तरह से बनकर के आया है अगर वीडियो आपको पसंद आए तो प्लीज वीडियो को लाइक करें और चैनल को भी तक सब्सक्राइब नहीं करें तो सब्सक्राइब करना भी ना भूलें मिलते हैं अगली वीडियो में तब तक के लिए बाई